Hello everyone, very warm welcome to all of you. Welcome to my YouTube channel Biology by SK Sir. This is my profile. And आज के इस पर्टिकुलर video lecture में हम बात करने वाले हैं endoplasmic reticulum के बारे में। endoplasmic reticulum जो कि नॉन ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल्स होता है और ये डबल मेम्ब्रेन सेल ऑर्गेनेल्स भी होता है। तो हम लेक्चर की तरफ मूव करते हैं और देखते हैं कि endoplasmic reticulum होता क्या है। Endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum was discovered by Porter 1945 and Thomson 1945। दो साइंटिस्ट थे, एक थे पोर्टर और एक थे थॉम्सन। इन दोनों साइंटिस्टों ने 1945 में endoplasmic reticulum की खोज की। The name was given by Porter in 1953। 1953 में बाद में इन दोनों साइंटिस्टों में से एक साइंटिस्ट जो कि पोर्टर थे, उन्होंने endoplasmic reticulum का नाम दिया। Endoplasmic reticulum is a three dimensional three dimensional structure three dimensional structure and complicated structure. ये जो endoplasmic reticulum जो होता है वो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है और इसमें बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, बहुत टफ स्ट्रक्चर होता है इसका, इसकी वजह से ये कॉम्प्लिकेटेड होता है। It is connected with nuclear envelope. ये जो होता है endoplasmic reticulum वो कनेक्ट होता है न्यूक्लियर इन्वेलप से। Most probably it is found in cytoplasm of all eukaryotic cell. Endoplasmic reticulum जो होता है वो सारे यूकैरियोटिक सेल्स में मोस्ट प्रोबेबली पाया जाता है, जो कि साइटोप्लाज्मिक सेल में ये होता है। It is generally absent in egg cell. ये जो होता है endoplasmic reticulum वो जनरली एब्सेंट होता है एग सेल में, एम्ब्रियोनिक सेल में भी ये एब्सेंट होते हैं और इरिथ्रोसाइट्स की सेल जिसको हम आरबीसीज यानी कि रेड ब्लड कार्पसल्स बोलते हैं, ये मैमल के इरिथ्रोसाइट सेल्स में ये एब्सेंट होते हैं। And it is also absent in bacteria. ये जो होते हैं endoplasmic reticulum ये बैक्टीरिया में भी एब्सेंट होते हैं। Then हम endoplasmic reticulum का स्ट्रक्चर देख लेते हैं, जो कि हमने पहले ही बताया कि ये जो होता है वो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर।
थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है और ये जो होता है वो कॉम्प्लिकेटेड होता है, कॉम्प्लिकेटेड होता है। कॉम्प्लिकेटेड कहने का मतलब है ये स्ट्रक्चर आपके स्क्रीन पे जो विजिबल है, जो दिखाई दे, दे रहा है, ये थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है और इसमें बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस दिखाई दे रहे हैं कि कौन सा कौन सा जो सेल है इसमें से किस तरीके से गया हुआ है। तो जब हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं, यहाँ पे हमको ये सबसे पहले न्यूक्लियस दिखाई देता है। न्यूक्लियस से ही कनेक्टेड होता है ये स्ट्रक्चर endoplasmic reticulum. ये न्यूक्लियस है और इसी न्यूक्लियस से जस्ट ये कनेक्टेड होता है। देन यहाँ पे रहा न्यूक्लियर पोर। देन ये स्ट्रक्चर जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये है न्यूक्लियर इन्वेलप। देन इसके बाद का स्ट्रक्चर जो दिखाई देगा, जैसे कि ये स्ट्रक्चर्स जो दिखाई दे रहे हैं आपको, ये सिस्टर्नी के स्ट्रक्चर्स हैं। ये बीच वाला स्ट्रक्चर जो दिखाई दे रहा है स्पेस आपको, ये स्पेस जो है वो सिस्टर्नल स्पेस है। देन यहाँ पे कुछ छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं। ये स्ट्रक्चर्स, ये जो स्ट्रक्चर्स विजिबल हैं, इनको हम बोलते हैं राइबोसोम्स। यहाँ पे जो होता है कुछ में जो है राइबोसोम्स प्रेजेंट हैं और कुछ में जो है राइबोसोम्स एब्सेंट हैं। जहाँ पे राइबोसोम्स ये प्रेजेंट दिखाई दे रहे हैं, राइबोसोम्स जहाँ पे प्रेजेंट दिखाई दे रहे हैं, ये वाले endoplasmic reticulum को हम बोलते हैं rough endoplasmic reticulum. और जहाँ पे ये राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं है, जैसे कि यहाँ का स्ट्रक्चर्स, यहाँ से यहाँ तक का स्ट्रक्चर्स ये दिखाई दे रहा है, ये है, इसको हम बोलते हैं smooth endoplasmic reticulum. इन्हीं राइबोसोम्स के बेसिस पे ही हम endoplasmic reticulum को फर्दर डिवाइड करेंगे आगे। देन हम स्ट्रक्चर्स के बाद आगे मूव करते हैं और देखते हैं on the basis of morphology, morphologies के बेसिस पे endoplasmic reticulum जो होता है इसको हमने तीन टाइप के स्ट्रक्चर्स में डिवाइड कर लिए हैं। फर्स्ट स्ट्रक्चर जो है वो है सिस्टर्नी। सिस्टर्नी जो होता है, these are flat interconnected sac like parts of the endoplasmic reticulum which are 40 to 50 nanometer in diameter. ये जो सिस्टर्नी होता है वो flat interconnected sac like structure होता है। ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको, ये सिस्टर्नी का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। जैसे कि हमने थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर्स में जब देखा था, कुछ इस तरीके के स्ट्रक्चर्स हमको विजिबल दिखाई दिए थे, इस तरीके के स्ट्रक्चर्स। ये जो पार्ट है, ये पार्ट सिस्टर्नी का, ये को हम सिस्टर्नी बोलेंगे, सिस्टर्नी। इस पे ये जो स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, ये स्ट्रक्चर्स जो हैं ये राइबोसोम्स हैं, राइबो राइबोसोम्स।
तो ये जो सिस्टर्नी होता है वो flat interconnected sac like structures होता है जो कि 40 to 50 nanometre in diameter में होता है। The cisternae are found in bundles where they lie parallel to one another. जैसा कि हम इस, इस, इस स्ट्रक्चर में देख पा रहे हैं, ये सिस्टर्नी जो होता है वो हमेशा बंडल में पाया जाता है, ये बंडल में पाया जाता है। कभी ये एक सिस्टर्नी इस तरीके से आपको दिखाई नहीं देगा जनरली। और ये क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं एक दूसरे के। ये यहाँ पे जैसे ये एक स्टर्नी हो गया, ये दूसरा स्टर्नी हो गया, ये तीसरा स्टर्नी हो गया, ऐसे ही बहुत सारे स्टर्नी जो होते हैं वो पाए जाते हैं और सारे स्टर्नी जो होते हैं एक दूसरे के पैरेलली अरेंज होते हैं। देन हम मूव करते हैं सेकेंड स्ट्रक्चर की तरफ जो कि है वेसिकल्स। वेसिकल्स जो होते हैं they are oval or rounded sacs of 25 to 500 nanometre in diameter. ये जो वेसिकल्स होते हैं ओवल शेप के हो सकते हैं या राउंडेड शेप में ये हो सकते हैं और इनका जो डायमीटर होता है वो 25 से लेकर के 500 नैनोमीटर तक ये वेरी करता है। The vesicle appear as small vacuoles. जो इसकी वेसिकल्स होती हैं वो जनरली वैक्यूल की तरह हमको दिखाई देती हैं। They remain isolated in the cytoplasm. ये साइटोप्लाज्म में हमको जनरली पड़ी हुई दिखाई देती हैं। The vesicles are also called microsomes. इन्हीं वेसिकल्स को हम जनरली जो है माइक्रोसोम के नाम से भी जानते हैं। ये स्ट्रक्चर्स जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये सैक लाइक स्ट्रक्चर, राउंडेड या ओवल शेप का स्ट्रक्चर जो है ये दिखाई जो दे रहा है हमको यहाँ पे, यही है वेसिकल। वेसिकल। देन हम आगे मूव करते हैं और थर्ड स्ट्रक्चर की तरफ देखते हैं। थर्ड स्ट्रक्चर जिसको हम बोलते हैं ट्यूब्यूल्स। ट्यूब्यूल्स जो होते हैं they are tube like extensions which may be connected with cisternae or vesicles to form a reticular system. ये जो ट्यूब, अ, ट्यूब्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं, ट्यूब लाइक एक्सटेंशंस होते हैं। इसमें जो होता है ट्यूब लाइक एक्सटेंशन होता है जो कि कनेक्ट करता है सिस्टर्नी से या वेसिकल से। जो पीछे के हमने दो स्ट्रक्चर देखे, एक सिस्टर्नी और एक वेसिकल जो है, उन दोनों स्ट्रक्चर्स को कनेक्ट, कनेक्ट करने का काम जो है वो ये ट्यूब्यूल्स करता है और रेटिकुलर सिस्टम का फॉर्मेशन करता है।
The tubules can be irregular or regular, branched or unbranched with a diameter of 50 to 100 nanometer. ये ट्यूब्यूल्स जो हो सकते होते हैं वो रेगुलर भी हो सकते हैं, इरेगुलर भी हो सकते हैं, ब्रांच भी हो सकते हैं और अनब्रांच भी हो सकते हैं। रेगुलर कहने का मतलब जैसे कि कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर्स हमको दिखाई दे, ये हो गया रेगुलर। कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर्स भी हमको दिखाई दे सकता है जो कि इरेगुलर शेप में है, और ये ब्रांच भी हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे ब्रांचिंग दिखाई दे रही है, ये ब्रांच स्ट्रक्चर्स है। और यहाँ पे अनब्रांच भी दिख सकते हैं, जैसे कि ये स्ट्रक्चर जो है ये अनब्रांच का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। तो ये वेरी करते हैं अपने स्ट्रक्चर्स को लेकर के, रेगुलर भी हो सकते हैं, इरेगुलर भी हो सकते हैं, ब्रांच भी हो सकते हैं और अनब्रांच भी हो सकते हैं। जनरली इनका काम जो होता है वो सिस्टर्नी और वेसिकल्स को जो होता है वो कनेक्ट करने का काम करता है, जिससे कि रेटिकुलर सिस्टम का फॉर्मेशन हो सके। इनका जो डायमीटर होता है वो 50 टू 100 नैनोमीटर में होता है। Then on the basis of presence or absence of ribosomes on the outer surface of endoplasmic reticulum, the endoplasmic reticulum is of two type. Ribosomes के प्रेजेंस या एब्सेंस के बेसिस पे आउटर सरफेस पर जो endoplasmic reticulum जो होते हैं उनको हम जनरली दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। एक होता है rough endoplasmic reticulum और एक होता है smooth endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum कहने का मतलब ये है कि इसके सरफेस पे राइबोसोम्स, राइबोसोम्स जो होंगे प्रेजेंट होंगे, और smooth endoplasmic reticulum के सरफेस पे जो होंगे वो राइबोसोम्स, राइबोसोम्स जनरली एब्सेंट होंगे। तो हम मूव करते हैं और बारी-बारी से एक-एक को देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं rough endoplasmic reticulum को। It has rough membrane because a number of ribosomes occur attached to their outer surface. ये जो endoplasmic reticulum का जो मेम्ब्रेन होता है वो रफ मेम्ब्रेन होता है because number of ribosomes, बहुत सारे राइबोसोम्स जो होते हैं इसके आउटर सरफेस के ऊपर पाए जाते हैं, जिसकी वजह से इसका मेम्ब्रेन जो होता है रफ हो जाता है। इसी वजह से इसको हम rough endoplasmic reticulum कहते हैं। Rough endoplasmic reticulum R E R is therefore also called granular endoplasmic reticulum. इसी वजह से हम rough endoplasmic reticulum को ग्रेनुलर endoplasmic reticulum भी कहते हैं। Rough endoplasmic reticulum contain two type of glycoprotein. Number one is ribophorin 1 and number two is ribophorin 2.
Rough endoplasmic reticulum जो होता है वो दो टाइप के ग्लाइकोप्रोटीन को कैरी करता है, कंटेन करता है। एक होता है राइबोफोरिन वन और एक होता है राइबोफोरिन टू। ये जो राइबोफोरिन वन और टू होते हैं वो जनरली अटैचमेंट का काम करते हैं राइबोसोम्स के। जो रफ endoplasmic reticulum के ऊपर जो राइबोसोम्स होते हैं उसमें जो अटैचमेंट का काम करते हैं जिससे कि वो डिटैच ना हो सके, उसके लिए जो जिम्मेदार प्रोटीन ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं वो होते हैं ribophorin one and ribophorin two. Then presence of ribosomes, the rough endoplasmic reticulum is engaged in synthesizing protein and enzyme. ये जो राइबोसोम्स जो प्रेजेंट होते हैं रफ endoplasmic reticulum में, ये क्या काम करते हैं? ये सिंथेसाइज करते हैं प्रोटीन को और एंजाइम को। Then it is rich in cells which are actively engaged in synthesizing protein synthesis and secretory activity. ये जो ऐसे सेल्स हो जो होते हैं वो बहुत सारे पाए जाते हैं जिसकी वजह से प्रोटीन की सिंथेसिस होती है और कुछ सेक्रेटरी एक्टिविटीज़ भी इसमें पाई जाती है। देन हम आगे मूव करते हैं और smooth endoplasmic reticulum को देखते हैं। It has smooth membrane because it does not bear ribosome. इसका जो मेम्ब्रेन होता है वो स्मूथ होता है और स्मूथ इसलिए होता है क्योंकि इसके मेम्ब्रेन के ऊपर कोई भी राइबोसोम नहीं पाया जाता है। देयरफॉर इसकी वजह से it is also called as agranular endoplasmic reticulum. इसकी वजह से इसको हम एग्रेनुलर endoplasmic reticulum भी बोलते हैं। This type of endoplasmic reticulum is found in cells engaged in the synthesis and storage of glycogen, fat and sterol. इस तरीके के जो सेल्स होते हैं, जो smooth endoplasmic reticulum के जो सेल्स होते हैं वो इंगेज होते हैं सिंथेसिस करने में, ग्लाइकोजन के स्टोरेज में, फैट की सिंथेसिस में और स्टीरॉल के synthesis. It is also found in leukocytes. ये जो होते हैं जनरली ल्यूकोसाइट्स में पाए जाते हैं smooth endoplasmic reticulum. Then smooth endoplasmic reticulum is mostly made of vesicles and tubules. ये जो होते हैं वो मोस्टली वेसिकल्स और ट्यूब्यूल से मिलकर के बने होते हैं। Spherosomes are believed to originate from smooth endoplasmic reticulum. साइंटिस्टों का यह मानना है कि जो स्फीरोसोम्स की जो ओरिजिन है वो मानी जाती है smooth endoplasmic reticulum से। देन हम आगे मूव करते हैं और देखते हैं differences between smooth endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum and rough endoplasmic reticulum. सबसे पहले smooth endoplasmic reticulum does not bear ribosomes on the membrane. ये अपने मेम्ब्रेन के ऊपर राइबोसोम्स को बियर नहीं करता है, जबकि rough endoplasmic reticulum जो होता है अपने ऊपर राइबोसोम्स को बियर किए रहता है। Smooth endoplasmic reticulum is mainly formed of vesicles and tubules. Smooth endoplasmic reticulum generally जो बना बना होता है वो वेसिकल और ट्यूब्यूल से मिलकर के बना होता है, जबकि rough endoplasmic reticulum जो होता है वो सिस्टर्नी और कुछ ट्यूब्यूल से मिलकर बना होता है। सिंथेसिस जो होती है smooth endoplasmic reticulum में वो ग्लाइकोजन की सिंथेसिस होती है, लिपिड की सिंथेसिस होती है और स्टेरॉल की सिंथेसिस। जबकि rough endoplasmic reticulum जो होता है प्रोटीन को सिंथेसाइज करता है और कुछ एंजाइम्स को भी ये सिंथेसाइज करता है। Smooth endoplasmic reticulum की बात करें तो ये जो होता है गिव राइज टू स्फीरोसोम्स, ये स्फीरोसोम्स का फॉर्मेशन करता है, जबकि rough endoplasmic reticulum जो होता है वो हेल्प करता है लाइसोसोम्स के फॉर्मेशन में। Then smooth endoplasmic reticulum में जो पोर्स होते हैं, सरफेस पे जो पोर्स पाए जाते हैं वो एब्सेंट होते हैं, जबकि rough endoplasmic reticulum में जो पोर्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं और वो जो होते हैं वो नैरो पोर्स होते हैं। देन हम smooth endoplasmic reticulum is often peripheral, ये जो होता है पेरिफेरल होता है। It may be connected with plasma lemma, और ये कनेक्टेड होता है प्लाज्मा लेम्मा से, जबकि rough endoplasmic reticulum जो होता है it is often internal and connected with nuclear envelope. ये जो होता है वो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है और न्यूक्लियर इन्वेलप से जो होता है वो कनेक्टेड होता है। Then ribophorins are absent, ribophorin absent होता है smooth endoplasmic reticulum में, जबकि rough endoplasmic reticulum में ये राइबोफोरिन्स जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं and for attachment of ribophorins. जैसा कि हमने पहले ही बात बात कर चुके हैं कि जो rough endoplasmic reticulum में राइबोसोम्स के अटैचमेंट के लिए राइबोफोरिन्स वन एंड टू जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Smooth endoplasmic reticulum में develop from rough endoplasmic reticulum. Smooth endoplasmic reticulum जो होता है वो rough endoplasmic reticulum से ही डेवलप होता है, जबकि rough endoplasmic reticulum it may develop from nuclear envelope. Rough endoplasmic reticulum जो होता है वो न्यूक्लियर इन्वेलप से डेवलप होता है। It has enzymes and detoxification. Smooth endoplasmic reticulum जो होता है एंजाइम को कैरी करता है और डिटॉक्स, डिटॉक्सिफिकेशन में ये पार्टिसिपेट करता है, जबकि rough endoplasmic reticulum में कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता है। देन हम आगे मूव करते हैं और हम देखते हैं function of endoplasmic reticulum. Functions जो होते हैं, बहुत सारे फंक्शंस होते हैं endoplasmic reticulum में। सबसे पहला जो फंक्शन है वो सपोर्ट करता है, सपोर्ट का काम करता है। जो endoplasmic reticulum जो होता है वो मेनली जो होता है मैकेनिकल सपोर्ट का काम करता है, जिसमें कोलॉइडल स्ट्रक्चर ऑफ साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म के कोलाइडल स्ट्रक्चर्स को मेंटेन करने के लिए ये मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है endoplasmic reticulum. Then synthesis of protein, protein की सिंथेसिस में मदद करता है। और जनरली जो होते हैं वो rough endoplasmic reticulum जो होते हैं वो प्रोटीन की सिंथेसिस में पार्टिसिपेट करते हैं। देन सर्कुलेशन में भी ये मदद करता है, सर्कुलेशन में। देन उसके बाद में सिंथेसिस ऑफ लिपिड, लिपिड की सिंथेसिस में भी ये मदद करता है। लिपिड की सिंथेसिस में generally smooth endoplasmic reticulum participate करता है। देन डिटॉक्सिफिकेशन का भी ये काम करता है। डिटॉक्सिफिकेशन का काम जनरली smooth endoplasmic reticulum ही करता है। Then storage of glycogen, glycogen को भी ये स्टोर करता है। बाद में ये जो ग्लाइकोजन है उस वो जो पार्टिकल्स जो होते हैं छोटे-छोटे ग्लाइकोजन के, इसको उसको हम नाम देते हैं ग्लाइकोसोम्स। तो ये ग्लाइकोजन में भी, ग्लाइकोजन के स्टोरेज में भी ये हेल्प करता है। Then number seven and last, enzyme systems on membrane. ये एंजाइम सिस्टम मेम्ब्रेन के एंजाइम सिस्टम में भी ये पार्टिसिपेट करता है। तो ये बात हो गई फंक्शन के बारे में कि क्या-क्या फंक्शंस होते हैं endoplasmic reticulum में। तो आई एम एक्सपेक्टिंग कि endoplasmic reticulum का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें। इनफैक्ट आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। And don't forget to subscribe my YouTube channel biology by S K sir. Thank you so much.